हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के जिले वाइज अध्ययन में आज हम दसवां भाग पढ़ने वाले हैं और दसवें भाग में हम niwadi जिले को पढ़ने वाले हैं। और ये जो मेरा कोर्स है ये जिले वाइज अध्ययन है और जिले वाइज अध्ययन को हम चित्र के द्वारा पढ़ेंगे। कैसे कहाँ पर niwadi है, मध्य प्रदेश में कहाँ है, niwadi का दिखता कैसे, उसके बारे में जितने भी फैक्ट होंगे और लास्ट में हम उसके ऑब्जेक्टिव लगाएंगे। इसके पहले मैं नौ जिले करवा चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखी है तो देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट की लिंक नीचे दी गई है। आप खुद भी मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं जिले वाइज G.k मध्य प्रदेश का अध्ययन, तो आपको इसके पहले के पूरे वीडियोज़ मिल जाएंगे। यकीन मानिए अगर आप ये वीडियो देख लेते हो आपको उस जिले की पूरी जानकारी आपको मिल जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये दसवां जिला है इसलिए दस लिखा हुआ है। niwadi जिले बनने के बाद मध्य प्रदेश जनसंख्या व क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला अब कौन सा बन गया है? niwadi. याद रखिएगा, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला जनसंख्या में कौन सा है? niwadi. क्षेत्रफल में कौन सा है? niwadi. हाँ, ये जरूर याद रखिएगा, अगर आपसे पूछे दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या के तो हरदा और दतिया होगा, लेकिन अगर वो बोलें कि अभी वर्तमान में, तो वर्तमान में अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश जनसंख्या व क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है niwadi. मध्य प्रदेश राज्य की अयोध्या नगरी ओरछा को कहा जाता है। ओरछा जो कि niwadi जिले में ही आता है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश की अयोध्या नगरी किसको कहा जाता है? ओरछा को। ओरछा के जहांगीर महल को यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। ओरछा के जहांगीर महल को किसमें शामिल किया है? यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया है। किसको? ओरछा के जहांगीर महल को। जहांगीर महल कहाँ पर है? ओरछा में है। और, और जहांगीर महल को ही काय में शामिल किया गया है? यूनेस्को की अस्थायी सूची में। ये देखिए niwadi जिला है। niwadi जिला कहाँ पे पड़ता है? ये देखिए, ये जो हिस्सा आता है ये बुंदेलखंड का हिस्सा आता है और यहाँ पे टीकमगढ़ है, यहीं पे सागर है और ये वाला जो हिस्सा आता है वो niwadi का आता है। अब आपको मैप में ध्यान रखना है मध्य प्रदेश की कि niwadi कहाँ पे आता है, यहाँ पे आता है। गढ़ कुडार किला एक ऊंची पहाड़ी पर यहाँ पर स्थित है। महाराजा खेत सिंह खंगार द्वारा निर्मित गजानन महादेवी का यहाँ पे एक प्राचीन मंदिर है। किसका? महाराजा खेत सिंह खंगार द्वारा बना हुआ। किसके द्वारा? महाराजा खेत सिंह खंगार द्वारा बना हुआ। फ्रेंड्स, ये मेरी MPPSC prelims की टेस्ट सीरीज़ है। इसमें पचास टेस्ट हैं, हर यूनिट से चार सौ से पाँच सौ प्रश्न लिए गए हैं। ये इसकी हार्ड कॉपी भी आप मंगा सकते हैं और सॉफ्ट कॉपी भी मंगा सकते हैं। पाँच हज़ार प्रश्नों का इसमें संग्रह है। आपका जो जून में प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है उसके लिए रामबाण है। इसके अलावा ये MPPSC के नोट्स हैं। MPPSC के नोट्स की बारह बुकलेट हैं टोटल, यूनिट वाइज हैं। यूनिट वाइज आपको बारह बुकलेट मिलेगी, दस यूनिट वाइज मिलेंगी, साथ में एक करंट अफेयर्स और एक प्रैक्टिस सेट मिलेगा। तो पहले आप ये नोट्स पढ़िए, then आप ये प्रैक्टिस सेट लगाइए पाँच हज़ार प्रश्नों का, और साथ में आपको एक ग्रुप भी मिलता है जिससे आपका प्रीलिम्स में होने की पूरी संभावना है। इसमें पूरे प्रीलिम्स के संभावित प्रश्नों को लिया गया है।
ओरछा में गिद्धवाहिनी देवी का एक मंदिर भी है, जो निवाड़ी है वहाँ पर एक गिद्धवाहिनी देवी का मंदिर भी है। जनसंख्या चार लाख है, जहाँ साक्षरता सतहत्तर दशमलव एक छः प्रतिशत है, लिंगानुपात नौ सौ एक है और क्षेत्रफल ग्यारह सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है। इंपॉर्टेंट अगर इसके फैक्ट पढ़ें तो वर्तमान जिलों में इसका क्षेत्रफल सबसे कम है। देखिए जिसका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा हो मध्य प्रदेश में, जिसका क्षेत्रफल सबसे कम हो वो जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि निवाड़ी का क्षेत्रफल सबसे कम है, ग्यारह सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है, तो इसको याद कर लीजिएगा। ओरछा शहर बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ है। कहाँ बसा हुआ है? बेतवा नदी के किनारे। ऐतिहासिक दृष्टि से देखें तो ओरछा राजपूत, चंदेलों और बुंदेला राजाओं की कर्मभूमि रहा है। मतलब यहाँ पे चंदेला शासक, बुंदेला शासक, इन्होंने काम किया है। जहांगीर के मित्र शासक वीर सिंह बुंदेला ने भी ओरछा पर राज किया है। किसने? जहांगीर के मित्र शासक वीर सिंह बुंदेला ने। ओरछा को बुंदेला राजा राजपूत रुद्र प्रताप ने पंद्रह सौ इकतीस में बसाया था। ओरछा को किसने बनाया था? बुंदेला राजपूत राजा रुद्र प्रताप ने। इस पर ओरछा राजा विक्रमजीत विक्रमजीत ने शासन भी किया था, जिसने टीकमगढ़ जिले को टीकमगढ़ नाम दिया था। टीकमगढ़ जिले को टीकमगढ़ नाम किसने दिया? Very very important question, Vikramjit ने। विक्रमजीत कौन थे? ओरछा राजा थे। ये फैक्ट जरूर याद कर लीजिएगा। ओरछा को टीकमगढ़ को टीकमगढ़ नाम किसने दिया था? ओरछा राजा विक्रमजीत ने दिया था। विक्रमजीत कहाँ के शासक थे? ओरछा के थे। ओरछे को किसने बताया था? ओरछा को किसने बताया था? ओरछा को बुंदेला राजपूत राजा रुद्र प्रताप ने पंद्रह सौ इकतीस में बसाया था। अगला है राजनीति। एक अक्टूबर 2018 को निवाड़ी को टीकमगढ़ जिले से अलग कर प्रदेश का बावनवां जिला बना था। कब बना था? एक अक्टूबर 2018 को मध्य प्रदेश में बावन जिले बन गए थे। बावनवां जिला निवाड़ी बन गया था। इसका संभाग कौन सा आता है? तो इसमें संभाग आता है सागर। तहसीलें कौन सी आती हैं? तहसीलें आती है निवाड़ी, ओरछा और पृथ्वीकर पृथ्वीपुर। ओरछा एक पर्यटन केंद्र है और एक मजबूत किला है। देखिए इस तरह का ओरछा कुछ दिखाई देता है। यहाँ से एक राष्ट्रीय राजमार्ग भी गुजरता है, एन एस बारह ए, ये ललितपुर उत्तर प्रदेश से यहाँ नीचे तक जाता है, साउथ तक। और निमाड़ी में अगर देखा जाए तो गढ़कुंडार का किला है। पृथ्वीपुर में देखा जाए तो अष्टु माता का मंदिर है और प्रतापपुर औद्योगिक केंद्र है। तो पृथ्वीपुर में याद रखिएगा अष्टु माता का मंदिर कहाँ पे है? पृथ्वीपुर में। कहाँ पे है? पृथ्वीपुर में अष्टु माता का मंदिर। निवाड़ी में गढ़ कुंडार का किला है। ये निवाड़ी हो गया, ये यहाँ पे बाउंड्री इसकी झांसी से लगती है। और याद रखिएगा एन एच बारह ए ओरछा मतलब अपना निवाड़ी से होकर जाता है। और ये ऊपर कठुआ पहाड़ी है, झांसी से ये सीमा बनाता है उत्तर प्रदेश से। सांस्कृतिक और पर्यटन की दृष्टि से अगर देखा जाए तो चतुर्भुज मंदिर, इसे ओरछा रानी गणेश कुंवर ने बसाया था। मतलब चतुर्भुज मंदिर है यहाँ पर निवाड़ी में, तो उसको किसने बनाया था? ओरछा की एक रानी थी गणेश कुंवर, उन्होंने बसाया था। राज मंदिर है यहाँ पे, तो राज मंदिर को राजा मधुकर शाह ने पंद्रह में बसाया था। राज मंदिर को किसने बचाया था? राजा मधुकर शाह ने, याद रखिएगा। ओरछा में जो राज मंदिर है उसे राजा मधुकर शाह ने पंद्रह सौ चौवन में बसाया था। दर्शनीय स्थल बेतवा के किनारे छतरी है, जहांगीर महल है, राम राजा मंदिर है आदि यहाँ पे दर्शनीय स्थल है। ये दोनों फैक्ट ऊपर के याद रखिएगा। चतुर्भुज मंदिर रानी गणेश कुंवर ने और राज मंदिर राजा मधुकर शाह ने। ओरछा जो है सांस्कृतिक गतिविधियों का भी केंद्र है। रामनवमी पर ओरछा में मेला लगता है। कब? रामनवमी पर। ओरछा में रामायण कला संग्रहालय भी है। भौगोलिक दृष्टि से देखा जाए तो पड़ोसी जिले टीकमगढ़, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। पड़ोसी का जो जिला है टीकमगढ़, उसकी सीमा उत्तर प्रदेश से यहीं से लगती है। वन विभाग के दर्शनीय स्थलों में अगर देखा जाए तो यहाँ पे जंतु टावर है, शिकारगाह है, व्यू पॉइंट यहाँ के प्रमुख दर्शनीय स्थल है। निवाड़ी जिले के बारे में अगर कुछ और महत्वपूर्ण फैक्ट देखे जाएं तो <clears throat> इसका जो गठन हुआ था वो कब हुआ था? एक अक्टूबर 2018 को। ये डेट बहुत अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिएगा। यहाँ पे कौन कौन से राष्ट्रीय राज, यहाँ पे एन एच ट्वेल्व गुजरता है, ये बात भी दिमाग में डाले, निवाड़ी जिले से एन एच ट्वेल्व, क्योंकि आपने देखा है हर बार M P P S C में एक ना एक राष्ट्रीय राजमार्ग, कभी कभी तो दो भी पूछ लिए जाते हैं। तो निवाड़ी जिले में कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? एन एच ट्वेल्व ए गुजरता है। कौन सा गुजरता है? एन एच ट्वेल्व ए। निवाड़ी जिले से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? एन एच ट्वेल्व ए गुजरता है निवाड़ी जिले से, याद रखिएगा। निवाड़ी जिले से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? एन एच ट्वेल्व ए गुजरता है। यहाँ की निवाड़ी की प्रमुख जिले की प्रमुख नदियाँ कौन सी है? बेतवा और जामिनी। कौन सी है? बेतवा और जामिनी। निवाड़ी जिला जो है बुंदेलखंडी संस्कृति से है। क्षेत्रफल यहाँ का तेरह सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर, जनसंख्या चार लाख समथिंग है। तहसीलें तीन है, ओरछा, पृथ्वीपुर, निमाड़ी। विकासखंड यहाँ पे दो हैं। सबसे छोटा है, चाहे हम जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से देख लें। प्रमुख खनिज अगर यहाँ पे देखा जाए तो डायस्पोर है, चूना पत्थर है, गोरा पत्थर है, रॉक फास्फेट है और पायरोफ्लाइट है। ये यहाँ के प्रमुख खनिज हैं। तो फ्रेंड देख देखिए हम इसके ऑब्जेक्टिव करने से पहले एक बार और इसके बारे में देख लेते हैं। निवाड़ी जनसंख्या में क्षेत्रफल सबसे छोटा जिला, अयोध्या नगरी यहाँ पे है, जहांगीर महल है, जहांगीर महल को अस्थायी सूची में शामिल किया गया है, गढ़ कोडार का किला है, खेत सिंह खगार द्वारा निर्मित गजानन महादेवी का मंदिर है। इसके अलावा देखा जाए तो यहाँ पे गिद्धवाहिनी देवी का मंदिर भी है। जनसंख्या यहाँ पे देखिए लिंगानुपात नौ सौ एक है, क्षेत्रफल ग्यारह सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है, बेतवा नदी के किनारे है, राजपूत चंदेलों बुंदेलों की कर्मभूमि रहा है। जहांगीर के मित्र जो थे वीर सिंह बुंदेला ने भी यहाँ पर शासन का करा है। और ओरछा को रुद्र प्रताप ने बसाया था, रुद्र प्रताप जो बुंदेला राजपूत थे। और <coughs> टीकमगढ़ को टीकमगढ़ नाम दिया था विक्रमजीत सिंह ने। एक अक्टूबर 2018 को ये बना था। संभाग इसका सागर है। निवाड़ी ओरछा पृथ्वीपुर है। एन एच ट्वेल्व यहाँ से निकलता है। पृथ्वीपुर में माता का मंदिर है। निवाड़ी में <coughs> गढ़कुडार का किला है। प्रतापपुर औद्योगिक केंद्र है और चतुर्भुज मंदिर को ओरछा रानी गणेश कुंवर ने बसाया था। राज मंदिर को राजा मधुकर शाह ने पंद्रह सौ चौवन में बसाया था। दर्शनीय स्थल यहाँ पे बेतवा किनारे छतरी, जहांगीर महल, रामराजा मंदिर है। ओरछा सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र है। रामनवमी पर ओरछा में मेला लगता है। ओरछा में रामायण कला संग्रहालय भी है। पड़ोसी जिले टीकमगढ़, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है। वन विभाग के दर्शनीय स्थलों में जंतु टावर, शिकारगाह व व्यू पॉइंट है। निवाड़ी जिले का जो राष्ट्रीय राजमार्ग वो एन एच ट्वेल्व ए है। प्रमुख नदियाँ बेतवा और जामनी है। ये बुंदेलखंडी संस्कृति से संबंध रखता है। अब हम इसके ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं। टीकमगढ़ में पायोराजी क्या है? चिकित्सालय, प्रसिद्ध जैन तीर्थ और बरहा प्रतिमा है। तो जो पायोराजी है वो प्रसिद्ध जैन तीर्थ, याद रखिएगा। टीकमगढ़ में पायोराजी क्या है? टीकमगढ़ में पायोराजी एक प्रसिद्ध जैन तीर्थ है। टीकमगढ़ में पायोराजी क्या है? एक प्रसिद्ध जैन तीर्थ है। अगला है टीकमगढ़ निवाड़ी में जिलों में कौन कौन सी नदियाँ, निवाड़ी जिलों में की नदियाँ हैं, इनमें कौन सी नदियाँ बहती हैं टीकमगढ़ और निवाड़ी में? तो देखिए जो अपने पेंच जो नदी का सुना होगा वो नर्मदा की सहायक नदियों में आती है, तो यहाँ जामनी पे नदियाँ बहती हैं। नहीं कौन सा जैन तीर्थ है? ताला, पायोराजी, कुंड, कुकड़ेश्वर, ये भी तो ताला और पायोराजी यहाँ पे जैन तीर्थ है। पायो ताला एक जैन तीर्थ है और पायोराजी भी एक जैन तीर्थ है। अगला क्वेश्चन है कुंडगे कुंडकेश्वर क्यों प्रसिद्ध है? तो कुंडकेश्वर क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि ये शिव मंदिर है और यहाँ शिवलिंग का आकार प्रतिवर्ष बढ़ जाता है। याद रखिएगा कुंडकेश्वर क्यों प्रसिद्ध है? क्योंकि यहाँ पे एक शिवलिंग है और शिवलिंग का आकार प्रतिवर्ष बढ़ जाता है। टीकमगढ़ के संदर्भ में सही कथन बताइए। तो तालाब और पर्वतों का ये जिला है। बुंदेलों की सौर भूमि है, ये भी सही है। ईसूरी जगने को घाघ की यहाँ पे भूमि है, ये भी सही है और ये सभी इसमें कथन सत्य हो जाएंगे। टीकमगढ़ क्यों प्रसिद्ध है? पीतल इंडस्ट्री के लिए, झरने के लिए, वार्षिक मेले के लिए। तो ये सभी पीतल इंडस्ट्री के लिए भी टीकमगढ़ प्रसिद्ध है। मेले भी यहाँ वार्षिक लगता है, यहाँ पे झरने भी बहुत सारे हैं, तो ये इन सभी कारणों से प्रसिद्ध है। सो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो। आज हमने निवाड़ी को पढ़ा। अगला ज़िला हम दूसरा लेके आएंगे। इसके पहले के और ज़िले पढ़ने के लिए चैनल पर जरूर देखिएगा। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टा, ट्विटर की लिंक दी रहेगी, उस पर जुड़ जाइएगा। Okay friends, thank you.